Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जो एम्स का 12 जनवरी 21 को 119 सीट के लिए stray vacancy round होना था, उसमें एलिजिबल कैंडिडेट नहीं अवेलेबल होने के कारण एम्स की सारी सीटें वैकेंट रह गई और अभी एम्स ने सेकंड stray vacancy round के लिए नोटिस जारी कर दिया है। इसमें वो सारे कैंडिडेट एलिजिबल हैं जिन्होंने एमसीसी की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कर रखा है और जिन्होंने अभी तक किसी सीट को ज्वाइन नहीं किया है और उनके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं, उनको फिजिकली तौर पर एम्स में प्रेजेंट होना होगा। अभी इसके लिए जो सेकंड stray vacancy round है, इसके लिए प्रोसेस क्या है, तो इसमें आपको सबसे पहले ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ पे करना होगा। ये जो बैंक अकाउंट नंबर दे रखा है, इस बैंक अकाउंट नंबर पर आपको या तो आप नेफ्ट कर दें या आईएमएस कर दें या फिर यूपीआई कर दें, जैसे भी आप इसमें जो भी करेंगे उसके बाद में जो ट्रांजैक्शन आईडी, डेट वगैरह ट्रांसफ़र का वो आएगा, उसका मोबाइल से कर रहे हैं तो स्क्रीनशॉट ले लें, अगर कंप्यूटर से कर रहे हैं आपके पास प्रिंटर की व्यवस्था है तो आप इसको प्रिंट कर लें। इसके बाद में आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा और रजिस्ट्रेशन करते समय ये आपको स्कैन करके डालना होगा वहाँ, और ये रजिस्ट्रेशन के लिए ये ट्रांजैक्शन आईडी वगैरह मेंशन करना होगा। ध्यान रहे, रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट है वो आज थर्टीन्थ जनवरी ट्वेंटी वन शाम पाँच बजे तक है। इसके बाद रजिस्ट्रेशन नहीं होंगे। इसके बाद में शाम को एक एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट जारी कर दी जाएगी, उसमें अगर आपका नाम है तो आप फोर्टीन्थ जनवरी को एम्स में stray vacancy round के लिए पहुंच जाएं। ये प्रोसेस है एम्स के stray vacancy round के लिए। अब आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपने एम्स की वेबसाइट पर जाने के बाद में एकेडमिक कोर्सेज में एमबीबीएस पर क्लिक करना है, प्रोसीड पर क्लिक करना है। यहाँ आपको स्ट्रे वैकेंसी रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन कर देना है। इसके बाद में जो आपने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ पे किए हैं, अगर आपका वहाँ सिलेक्शन हो जाता है तो ये आपको रिफंड हो जाएंगे। अगर आपको सीट नहीं मिलती है, आप वहाँ प्रेजेंट रहते हैं तो भी आपको ये रिफंड हो जाएगा। लेकिन अगर आपका नंबर आने वाला है और कोई बंदा वहाँ प्रेजेंट नहीं होता है तो ये फॉरफिटेड हो जाएंगे। ये अगर आप इस कंडीशन में अगर आपको सीट अलॉट हो जाती है, उसके बाद सीट नहीं लेते हैं तो आपको एक लाख रुपए की पेनल्टी देनी होगी। तो ये कंडीशन है एम्स के stray vacancy round की। तो आप भी अगर आपने एमसीसी के रजिस्ट्रेशन कर रखा है एमसीसी के पोर्टल पर, तो आप stray vacancy round में एम्स में आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी एम्स के stray vacancy round टू के बारे में। मैंने कल ही आपको बता दिया था कि ये ज़रूर stray vacancy round टू होगा, इसकी वेबसाइट पर आप विजिट करते रहे, तो वैसा ही हुआ है। अभी फिर से stray vacancy round टू हो रहा है। तो ये जानकारी थी। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।